जहीं दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पर दोस्तों हर महीने की तरह हैं फरवरी 2024 के अंदर आपको क्या का काम करें ताकि आपको किसी भी तरह की इंट्रेस्ट, पेलेंटी वगरा ना लगे सबसा पहला काम दोस्तों आपको जो करना है साथ 2024 को अगर आपकी सरवरी 2024 महीने के अंदर आपने दोस्तों किसी का भी TDS काटा था या TCS कलेक्ट किया था तो साथ फरवरी से पहले पहले आपको इसको गवर्मेंट के अकाउंट में जमा करवा देना है अब बात कर लेते हैं दोस्तों 10 फरवरी की 10 फरवरी 2024 को GSTR 7 और GSTR 8 की अगर फाइल आप मन्थली फाइलर है जनवरी महीने की आपको है दोस्तों 10 फरवरी से पहले पहले फाइल कर देनी है अब बात करते हैं दोस्तों GSTR की जनवरी महीने की GSTR 1 आपको पताओगा QRMP और मन्थली 2 स्कीम्स होती है अगर आप QRMP में नहीं है इसका मतलब क्या है दोस्तो या तो आपकी टरनोवर 5 करोड से जादा है या आप वैसे ही मंतली में जा चुके हैं तो आपको हर महिने जो जनवरी महिने की जो GSTR1 की रिटन थी वो 11 फरवरी से पहले पहले फाइल कर देनी है ताकि आपने जो भी माल B2B के अंदर बेचा है दोस्तो तो वो सामने वाले के 2A में बोल जाए 2B में बोल जाए और उसको इन्पुट मिल जाए किसी भी तरह की दिक्कतों का सामना सामने वाले को ना करना पड़े इसके बाद में दोस्तो 13 फरवरी 2024 मैंने आपको बताया रहे एक तो मन्तली होते हैं एक QRMP होते हैं मतलब जिनकी टरनोवर 5 करोड से कम है पिछले साल की वो इस साल के अंदर QRMP स्कीम में जा सकते हैं इसका मतलब quarterly तो return भरनी है और monthly payment करनी है तो दोस्तो आप return तो quarterly भरने लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको आपने B2B के अंदर माल बेचा है तो सामने वाले को input लेने के लिए कुछ ना कुछ आपको वहाँ पर दिखाना पड़ता है तो IFF होता है दोस्तो GSTR 1 की जगहें पर आप IFF बर सकते हैं जनवरी 2024 का IFF का मतलब invoice furnishing facility कि आपने सामने वाले को हैलां कि आप quarterly return में है लेकिन फिर भी हर महीने आप IFF बर के सामने वाले को input दे सकते हैं तो जनवरी महीने का IFF आपको 13 फरवरी से पहले पहले भर देना है इसके बाद में दोस्तो GSTR 6 और GSTR 5 है आपकी जनवरी मन्त की वो आपको 13 फरवरी से पहले पहले फाइल कर देनी है अब हम बात करते हैं दोस्तो 14 फरवरी की GSTR 2B आपको डाउनलोड करना है और उसे reconciliation करना है 3B से आपको पताओगा 2A के अंदर तो आपका input मिलता है पहले तो 2A वाला मिलता था अब 2B वाला input आपको मिलेगा due date से पहले पहले जिस सामने वाले व्यक्तिन अगर अपनी GSTR 1 भरी है तो आपके 2B में बोलेगा और 2B और 2 3B के अंदर दोस्तो आपका reconciliation आप 14 फरवरी तक कर सकते हैं 15 फरवरी 2024 दोस्तो अगर आपकी सेस्ता के उपर PF या ESI applicable होते हैं Provident Fund या Employee State Insurance तो जनवरी महिने के अंदर जो भी दोस्तो आपने इनकी deduction की थी 15 फरवरी से पहले पहले आपको फाइल करके पे करके इसकी फाइल भी लगा देनी हैं अब बात करते हैं दोस्तो 20 फरवरी की मैंने आपको बताया अगर आप GST के अंदर monthly taxpayer है तो एक तो GSTR 1 की return जाती है एक 3B की जाती है 1 की return के अंदर दोस्तो आपको अपनी sale दिखानी होती है और सामने वाले को input मिल जाता है 3B के अंदर आपकी sale भी जाएगी उसका tax भी जाएगा और purchase के उपर जो tax दिया दोस्तो उसका input भी जाएगा तो ये आपको 20 February से पहले-पहले January महिने की 3B आपको file कर देनी है नई तो इसके बाद करेंगे दोस्तो तो 50 रुपए per day की आपको यहाँ पे late fees भी देनी पढ़ सकती है फिर से दोस्तो 20 February 2024 January महिने की GSTR 5A थी आप monthly scheme में है तो 20 February से पहले-पहले file कर देनी है इसके बाद में दोस्तो GST का चलान करना है quarterly fares मैं आपको फिर से बताऊँ QRMP quarterly return monthly payment आप return तो 3 मेने बाद भर दीजिए लेकिन payment हमें monthly चाहिए हर महिने चाहिए तो आपका ITC लेने के बाद अगर आपका कोई भी tax payable बनता था दोस्तो उस महिने का तो आपको जनवरी महिने की जो भी आपकी tax payable था दोस्तो वो 25 February से पहले-पहले government को pay कर देना है नहीं तो बाद में आपसे interest मांगा जा सकता है तो इस तरह से दोस्तो आपको ये काम करने है और आपको late face interest penalty से बचना है वीडियो ची लगी हो तो लाइक करें अभी तक हमें subscribe नहीं किया तो please subscribe कर लें इस वीडियो को सभी लोगों में share करें कोई doubt, query, question हो दोस्तों तो comment करें वीडियो हमारी कैसी लगी please comment करके बताएं वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत नयवाद थैंक्यू सो मच, जय हिंद, जय भारत